जी नमस्कार। आज इस कार्यक्रम में मैं आप सबका अभिनंदन करता हूं और स्वागत करता हूं। अक्सर हम इस कार्यक्रम में बड़ी बड़ी हस्तियों से मिलते रहे हैं, लेकिन आज जिस हस्ती से हम बातचीत करेंगे वो हस्ती अपने जीवन काल में ही एक किंवदंती बन गई। उनका सारा का सारा जीवन एक आदर्श के साथ सामने के रूप में हमारे सामने आ खड़ा हुआ। इस हस्ती ने बरसों बरसों पहले, यानी जिसे सदी पहले की बात की जा सकती है, सदी बहुत लंबी नहीं होती है इस मायने में, एक काम शुरू किया था और वो काम उस हद तक पहुंचा, उस मुकाम तक जा पहुंचा कि आज लगता है कि इस ऊंचे शिखर को हम किस तरह से देखें। इस शिखर का नाम है उस्ताद बिस्मिल्लाह खां। खां साहब, आपका हम बहुत बहुत स्वागत करते हैं आज के इस कार्यक्रम में। आपकी shehnai की आवाज़ सुनकर हज़ारों लाखों करोड़ों लोग मोहित होते रहे हैं। आज हम आपकी बातचीत करना चाहते हैं आपसे, आपकी shehnai के बारे में, आपके संगीत के बारे में, आपके जीवन के बारे में, आपकी उपलब्धियों के बारे में, क्या क्या पाया आपने और क्या क्या ना पाने का गम आपको रहा इस ज़िंदगी में अभी तक। इधर हम लोग तैयार हैं संगीत के जादूगर से बात करने के लिए। खान साहब, मैंने आपको संगीत का जादूगर कहा तो ऐसे ही नहीं कह दिया। पिछले चार दशक से, मतलब चार तो अस्सी साल करीबन आपकी उम्र इस समय बयासी से ऊपर हो चुकी है।
जी।
हम तब से सुन रहे हैं आपको। चार साल की उम्र में आपने संगीत शुरू किया कर दिया था। मैं ये जानना चाहता हूँ कि shehnai को आपने, shehnai हमारे यहाँ एक वाद्य ऐसा है जिसको शादी ब्याह के मौके पर बजाया जाता था।
जी जी।
आपने और आपके पिताजी ने, आपके भाई साहब ने, उन लोगों ने इस shehnai को उस छोटे से उत्सव से उठा करके लोक मंगल की ध्वनि बना दिया, सारे लोक की मंगल की ध्वनि बना दिया।
जी।
ये इतनी लंबी यात्रा जो आपकी रही, इस बारे में जानना ही चाह रहा था कि शुरुआत कैसे हुई इस यात्रा की।
शुरुआत का मतलब ये है, हमने शुरू नहीं किया, बल्कि पुश्ता पुश्त से चली आ रही है चीज़।
हम्म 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 हम्म
हमने बजाया, दुनिया देख रही है।
जी।
हमारे भाई साहब ने बजाया, हमारे उस्ताद थे मामा अली बख्श नाम था उनका, उनसे हमने याद किया।
हम्म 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 हम्म
और उनके बाप थे हमारे नाना जो थे, रजब अली नाम था उनका, और उनके बाप थे रमज़ान अली।
जी।
अभी सिलसिला चला जा रहा है और shehnai बज रही है।
हम्म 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 जी, पुख्तों से shehnai बजती रही आपके यहाँ।
जी हाँ, पुश्ता पुश्त।
हम्म
अच्छा, अब उसमें यह रहा कि वो shehnai क्यों लिया, ये देखने की बात है।
वो मैं आपसे जानना चाहता था।
वो ये है ये भी गाते थे, लेकिन ये चाहते थे कि हम एक होकर अकेले हों हिंदुस्तान में।
हम्म हम्म। अच्छा।
तब सितार को देखा, एक से एक तैयार हैं, सरोद को देखा उसमें तैयार हैं, गाने में देखा एक से एक तैयार हैं, तो बहुत से साज़ों को देखा, उन्होंने कहा यार सबसे कमज़ोर साज है shehnai, इसी को उठाओ।
हम्म हम्म।
तो राग तो भरा था उनके पास, खजाना था।
हम्म हम्म। हम्म।
shehnai बजाना शुरू किया, थोड़ा सा सारे गामा पाधा निशा सा निधा पामा गरे सा, अब चल रहा है वो। अब वो करते करते दम अच्छी बोलने लगी, होते होते साज जो छोटा था उसको ज़रा बड़ा बना लिया और उसने अब गायकी का अंग यूँ करते करते हमारे मामू तक जब ये चीज़ आई है अली बख्श, तो इस अब हम कुछ नहीं कह सकते वो क्या थे।
हम्म हम्म हम्म
उनका दावा ये था अच्छे सच्चा कलाकार हो, खूब गाए, मैं दुआ के साथ उनको याद करूँगा, खूब गाओ, सितार बजाओ, कुछ भी हो, और तीन घंटे चलो, चार घंटे, हमको बीस मिनट टाइम दो घड़ी देख के, और देखो shehnai कैसी बजती है।
हम्म हम्म। अच्छा। हम्म हम्म, ये उनका दावा था। हम्म हम्म हम्म।
जी, और थे वो। हम जो आपके पास बैठे हैं और आप तमामी हजरात को जितने सुनने वाले लोग हैं सभी की खिदमत में सलाम कर रहा हूँ, सबको आदाब कर रहा हूँ।
जी।
क्यों कर रहा हूँ? सब लोग कदरदान हैं ज़रूर, लेकिन रियाज करना ज़रूरी है। ख़ानदान में रहने से कुछ नहीं होता, रियाज करो, प्रैक्टिस करो।
रियाज बनाता है आदमी को। हम्म हम्म।
तो कहाँ करे? एक बात ये है, घर में करो या कोई उस्ताद के यहाँ जाओ।
जी। हम्म हम्म।
हमारे मामू कहते थे नहीं, या तो कोई मज़ार शरीफ है वहाँ बैठ जाओ, कछ जगमग जगमग करत है, कछ जगमग जग, ये चल रहा है।
हम्म हम्म। हम्म हम्म। हम्म
और नहीं तो फिर किसी मंदिर के पास बैठ जाओ,
हम्म हम्म। वाह, क्या बात है, क्या बात है।
तो ये सब करते करते जब इसका रियाज चढ़ता है तो ये है जादू, जो अभी आप कह गए इसके पहले, ये है जादू।
हम्म हम्म।
जब रियाज चढ़ता तो उस आदमी, उस कलाकार का दिमाग कुछ और हो जाता है, उसको कुछ अच्छा नहीं लगेगा अंदरूनी, ये काम करो वो काम करो।
हम्म हम्म। हम्म हम्म।
तो बाजी वक्त खिजला के वो क्या कहेगा, ला हौल वला कुव्वत, मैं कुकूड़ है ये कुछ जानता नहीं, <laughs> गुस्से में कहेगा, वो तो दूसरे ढंग में लगा हुआ है।
हम्म हम्म
और यूं ही करते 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 उस सरज़मीन पर पहुंच जाता है कि किसी राग को ले लीजिए, अगर उसका रियाज हो गया है तो उसमें ऐसा डूबेगा कि उसके आंख में आंसू आ जाके किसी रोज़ इतना डूबेगा।
जी। हम्म हम्म। हम्म
और वो है वो मंदिर का हो या मज़ार शरीफ का हो, उसका यकीन है कि हमको यहीं से मिला है।
मज़ार शरीफ का हो। अच्छा, ये यकीन है।
हाँ, ये चीज़ ज़रूरी है।
हम्म हम्म।
रियाज तो होता है, लेकिन हमारे मामू बता कि तीन जगहें हैं रियाज की, तीन जगह है।
हम्म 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 हम्म।
कोई मज़ार शरीफ है, जब ये आपको बताया है वहाँ कव्वाली होती है, गाते हैं।
जी। हम्म। जी।
अगर वहाँ नहीं बैठ रहे तो कोई मंदिर के पास जाओ, वहाँ बैठो, शिवाला है, आरती होती है, वहाँ सुनाओ।
हम्म।
लेकिन एक दिन नहीं, चलते रहो। अगर वहाँ भी नहीं है तो गंगा किनारे पहुँच जाओ, सीढ़ी पर बैठ जाओ।
आप तो खान साहब, हाँ कुछ कह रहे थे, बोल रहे थे, माफ़ कीजिए।
हे हाँ, हे गंगा द्वारे बधैया बाजे, गंगा द्वारे गंगा द्वारे गंगा द्वारे गंगा, डूबा है उसने।
अरे हम्म।
और जो हमारे बनारस, अरे वाह भैया वाह जी आ यार, कैसन बजावत हुआ।
देखिए, आपने बनारस की बात की और बनारस से एक सज्जन आपसे कुछ पूछना चाहते हैं।
<laughs> हाँ हाँ,
बनारस से इस समय वाराणसी से अरुण कुमार हैं।
अच्छा,
अरुण कुमार जी पूछिए, क्या पूछना चाहते हैं या बात करना चाहते हैं खान साहब से?
हाँ। हेलो।
जी
हाँ खान साहब।
खान साहब आपसे मुख्त, हाँ बोलिए, आवाज आ रही है आपकी आवाज?
हाँ साहब। सबसे पहले तो bharatratna की बधाई देंगे और खान साहब से हम ये कहेंगे कि जो बनारस का नाम पूरे विश्व में इन्होंने फहराया है, तो उस बनारस के माध्यम से इस जनता को अपना संदेश दें।
हाँ हाँ हाँ। खान साहब, ये अरुण कुमार जी बनारस से बोल रहे हैं और आपको पहले तो बधाई देना चाहते हैं bharatratna के लिए। मैंने जानबूझ के नहीं दी थी क्योंकि मैंने सोचा था मेरे सारे दर्शक आपको बधाई देने वाले हैं और मैं बाद में बात करने वाला था उसकी। वो पहले बधाई देना चाहते हैं और वो ये कह रहे हैं कि आप बनारस के माध्यम से सारी दुनिया को क्या मैसेज देना चाहते हैं, क्या संदेश देना चाहते हैं?
सारी दुनिया को संदेश ये देना चाहता हूँ
जी। हम्म।
कि सारी दुनिया में कलाकार फैले हैं, एक।
हम्म हम्म।
दूसरी चीज़ है, वो कलाकार अपने अपने ढंग से गाते बजाते हैं, उसको छोड़ के अब आइए अपने अपने यहाँ, हमारा हिंदुस्तान है जी, तो हिंदुस्तान में भी कितने शहर हैं और हर एक का गाने का ढंग अलग है।
जी। हम्म हम्म। वो शहर
कोई बंगला ढंग से गाता है, कोई पंजाब ढंग से गाता है, कोई कैसे, तो चल रहा है सिलसिला, लेकिन है वही राग, वही है, ताल वही है, उसमें फ़र्क नहीं।
हम्म हम्म। ताल वही है, सुर वही है।
लेकिन महाराज अब हम क्या बताएं आपसे, एक बात है, ज़रा मजाक तो है, सब कलाकार कोई साज से हो या वोकल म्यूजिक हो, कुछ भी हो, सुर चाहते हैं, रस पैदा हो, है ना।
जी। सुर।
हम बनारस में रहने वाले हैं, पहले ही से बनारस है।
ओ, इसलिए रस ही रस है उसमें।
<laughs>
क्या बात है, क्या बात है। मैं पूछने ही वाला था कि आपने एक बार कहा था कि जब मैं हिंदुस्तान से बाहर होता हूँ तो मुझे हिंदुस्तान याद आता रहता है, जब मैं हिंदुस्तान में कहीं होता हूँ तो मुझे बनारस याद आता रहता है।
बिल्कुल बिल्कुल, हाँ तो बनारस <laughs> जी जी जी।
तो ये जो रस जो आपने बताया, कौन क्या है ये रस बनारस का जो आपको बहुत प्रभावित करता है?
हाँ। नहीं नहीं, रस क्या है, आ, उस, उसका नाम तो बना रस है ना।
जी।
बना रस, एक तो रस बनाया जाता है और बना बनाया रस है वो।
और बना बनाया है। हम्म हम्म।
तो जिसको सुरीला बनना है तो बनारस आओ, गंगा जी के पास बैठो, रियाज करो, सुरीले हो जाओगे।
तो ये एक राज की बात आपने हमको समझा दी कि बनारस जाकर के कोई भी सुरीला हो सकता है, लेकिन उसके लिए हम्म लेकिन खान साहब उसके लिए एक उसमें कोई खां भी पैदा होना चाहिए ना, भीतर भी कुछ होना चाहिए ना, आप जैसा जैसा आप में था।
<laughs> हाँ, करना पड़ेगा, एक दिन में नहीं आने का नहीं। जी जी बिल्कुल होना चाहिए। नहीं बताया ना कि पहला अपने ईमान में, अपने दिल में ये सोच ले, हमको यहीं से मिलना है, अब वो मंदिर है या मज़ार है, वो सोच रहा हमको यहीं से मिलना है, पहले यकीन कर लिया अपने दिल में, अब वो शुरू है।
हम्म हम्म। हम्म हम्म जी। हम्म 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 हाँ जी।
एक दिन, दो दिन, चार दिन, महीना, दो महीना, और आज रिकॉर्ड कर लीजिए और एक महीने के बाद फिर उसी चीज़ को देखिए, रिकॉर्ड कीजिए, और साल भर के बाद फिर आपको खुद पता चला हम कहाँ से कहाँ आ गए।
जी। कहाँ से कहाँ पहुँच गए। इस बीच एक टेलीफोन पर हमारे साथ हरिभाऊ पुजारी हैं मुंबई से हमारे।
अच्छा,
हरिभाऊ जी पूछिए, क्या सवाल है आपका या क्या बात करना चाहते हैं खान साहब से?
नमस्कार।
जी नमस्कार।
ये जो आपकी विद्या है, ये परंपरा चालू रखने के लिए आप कुछ क्लासेस वगैरह चलाते हैं क्या?
हाँ।
कि किसी को यदि ये विद्या सीखना सीखना है तो सीख सकता है क्या?
हम्म ये पूछ रहे हैं। हाँ मैं जी ये कह रहे हैं कि आपके पास जो कला है, जो विद्या है और जो परंपरा आपने पाई है अपने पुश्तों से, इसको आगे बढ़ाए रखने के लिए आप कुछ कक्षाएं वगैरह चला रहे हैं, क्लासेस चला रहे हैं क्या? या कोई आदमी और सीखना चाहे तो सीख सकता है क्या?
नहीं नहीं, सीखने का तो टाइम होता है ना, सीखना हमको इतना टाइम ही नहीं है अब।
जी। सिखाने का।
घर में बच्चे सब हैं जो हमारे साथ बजा रहे हैं, सब लड़के हैं,
हम्म हम्म जिन्हें आपने सिखाया,
हमने सिखाया है, खुद रियाज भी किया, हमने सिखाया ज़रूर है, हमने सिखाया और रियाज किया है, हमने सिखाया ज़रूर, लेकिन रियाज उन्होंने किया
रियाज उन्होंने की। क्लास चलाते हैं ना आप तो पहले, अब तो पता नहीं चलाते हैं नहीं शुरू में।
नहीं, क्लास नहीं।
अच्छा।
ये फ़कीरी लाइन है भैया जी, मैं क्या बताऊं, क्लास चलाओ और शोबाजी करो ज़रा इतने, वो सब नहीं है।
हम्म
बोरिए पर बैठ जाओ, चना खाओ, चना रात को भिगा दो, सुबह चना खा रहे हैं और दो बादाम पीस के खा लिया, छुट्टी, गरीब आदमी है, इतना ज़्यादा नहीं है।
हम्म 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 हम्म
एक रुपये का सेर भर घी खाया हमने, बोतल दानेदार घी।
वो ज़माना गुजर गया, अब तो अब तो सौ रुपये किलो घी मिल रहा है।
तो जी, तो अब वो सब चीज़ नहीं है और रियाज वही करना है उनको, वही ताकत से, तो बड़ी मुश्किल आ गई है।
हम्म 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 हम्म
और साथ साथ हमारे राज दरबार पहले थे, उस राज दरबार में क्या होता था, जितने कलाकार हैं आप जब पता लगाएंगे तो सब राज दरबार के पले हैं
हम्म हम्म पले हुए होते हैं। वो बात हम राज दरबार वाली में करना चाहता हूँ आपसे, वो थोड़ी देर बात करता हूँ, लेकिन उससे पहले मुंबई से एक और टेलीफोन पर हैं उषा गुप्ते।
जी। अच्छा,
उषा जी बोलिए, क्या कहना है आपको?
हा, मी उषा गुप्ते मुलुंडहून बोलते.
जी नहीं, जरा हिंदी में बोलिए।
हिंदू पद्धतीमध्ये सणावारी किंवा लग्नाच्या वेळी तुमची shehnai वाजवली जाते, तेव्हा तुम्हाला काय वाटतं?
हाँ हाँ, देखिए इन्होंने marathi में पूछा है, ये पूछना चाहती हैं कि जब शादी के समय आपकी shehnai बजती है
हा मला माझा प्रश्न आहे.
हम्म,
तो आपको कैसा लगता है? लोग बजाते हैं जब शादी के समय shehnai आपकी
हमको खुद क्या, हाँ नहीं नहीं, हमारी shehnai नहीं बल्कि shehnai जब बजती है, कोई भी बजाती है, बजाए, शादी है ना।
shehnai जब बजती हम्म हम्म
देखिए ये एक चीज़ है, अल्लाह की तरफ से हम यही कहेंगे कि खुशी का कोई काम होगा, पूजा भी हो, शादी ब्याह भी हो, बारात भी हो, कुछ भी हो, तो shehnai बजेगी।
हम्म हम्म
ये खास बात है, गौर कीजिए, कोई सितार लेकर नहीं रास्ते में हो जाएगा।
जी। shehnai से तो आपने गम की सुरें भी निकाली हैं।
हाँ बिल्कुल, हम उसमें नौहा बजाते थे, मातमी नौहा जो होता है, मातम करते हैं, नौहा पढ़ रहे हैं, हम खड़े होकर बजाया है बनारस में मुहर्रम के ज़माने में, आठ तारीख।
हाँ हाँ जी। हम्म हम्म आप तो साथ साथ चलते हुए बजाते रहे हैं।
हाँ हाँ चलते थे, चल के बजाते थे, बहुत दूर, करीब करीब दो फरलांग आगे वहाँ वो मज़ार शरीफ है, दरगाह है, वहाँ जाके बैठ के बजाते थे।
हम्म हम्म
अब भी बजाते हैं, अब रिक्शा करके जाते हैं, पैदल नहीं जा सकते।
अच्छा, थोड़ा सा दिक्कत होती है।
हाँ
मैं आपको बहुत पीछे ले जाना चाहता हूँ खान साहब। जब आपने शुरुआत की थी चार साल की उम्र में, जब आप बनारस चले आए थे अपने मामूजान के पास में और सीख रहे थे उनसे, उस समय आप स्कूल भी भेजे जाते थे और स्कूल में आपको पढ़ने ही भेजते थे और आप स्कूल से भाग आए थे, आप पढ़ना पसंद नहीं कर रहे थे।
जी, हुँ? हाँ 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 जी जी जी।
वो क्या किस्सा था, कैसे भागे, क्या कहा फिर मामू ने पिटाई नहीं की?
नहीं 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 उसमें था ये कि स्कूल हमारे घर से पैदल चलने में तीन चार मिनट का रास्ता था।
हम्म हम्म।
तो एक छुन्नू खां साहब थे, सरोद बजाते थे, गरीब आदमी, कोई पूछने वाला नहीं, और एक दुकान की तरह था, उसमें पड़े रहते थे और वो अफीम खाते थे।
अच्छा। अच्छा।
तो हम स्कूल जा रहे थे, उनका सरोद लैंग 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 ऐसे, तो हम खड़े हो गए।
अच्छा,
स्कूल टाइम ख़त्म हो गया, हम खाली सरोद सुन रहे हैं और वहाँ से चले गए।
सुनते रह गए।
मामू ने कहा कि पढ़िया? हम कहा जी।
हम्म।
तो हम कहा जी।
अच्छा
आठ दिन नहीं गए, स्कूल ही नहीं गए।
अच्छा, सरोद सुनते रहे आठों दिन?
हाँ, और मास्टर साहब ने भेजा कि भाई लड़का नहीं आ रहा है, क्या वजह है आज आठ दिन से? मामू ने क्यों जी, वहाँ से आया है कि आठ दिन से तुम नहीं आए, कहाँ?
रोज जाते हैं।
सही बात सच बोलना। तो एक बात ज़रूर है कि हम सच बोलते थे, चाहे कुछ हो।
सच तो आप भी बोलते हैं।
<laughs> हम कहा हाँ मामू, कि क्या करते थे?
<laughs>
उनका छुन्नू खां का सरोद सुनते थे। ओहो, अरे बेवकूफ़, तो स्कूल तो जाना चाहिए।
हम्म हम्म।
अब क्या हुआ कि उसके बाद हम आते थे, अब स्कूल टाइम ख़त्म हुआ तो एक अफीम इतनी सी दो पैसे की ख़रीद के और उनको दे देते थे।
इन्नू खान साहब को देते थे,
हाँ, और अरे खुदा तुझको अच्छा रखे, अरे तू आजा बेटा तुझको सुनाएंगे।
तो सुनाएंगे।
<laughs> इस तरीके से हुआ है।
<laughs>
अल्लाह का करम है। संगीत से बचपन की हमारे कुछ एक अंदरूनी कैफियत थी और शौक था हमें।
हम्म हम्म। तो ये शुरुआत कैसे हुई shehnai सीखने की आपकी? मामू ने सिखाना शुरू किया?
वही वहीं घर, हाँ हाँ घर पर।
हम्म हम्म हम्म
अरे हम तो सुने बड़े मामू अलग बजा रहे हैं, मझले मामू अलग बजा रहे हैं, हमारे छोटे मामू जो हमारे उस्ताद थे ख़ास वो अलग बजा रहे हैं, भाई साहब हमारे, अब हम सुन रहे हैं हैं और हम क्या कर रहे हैं, लड़कों के साथ में गोली खेल रहे हैं।
हम्म हम्म हम्म। उस्ताद थे जो आपके। हम्म हम्म। अच्छा।
तो मामू बजा रहे हैं
कंचे।
तो हम हमें याद तो है नहीं,
हम्म। डन। <laughs> तो कंचे खेलते खेलते सुर आपके दिमाग में आ गए।
तो मामू मामू एक दूसरे का इशारा करें, उसको देखो क्या कर रहा राग कौन सा है हमें कुछ पता नहीं, लेकिन बचपन से शौक था, सुनते सुनते बस जाती है चीज़।
हम्म, क्या कर रहा है वो? अच्छा।
ये जो भी एक बहुत मंत्र की चीज़ है जो कोई नहीं जानता और न दिखाई देती है, कोई जगह ऐसी जो बस जाती है, करते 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 एक ही राग बजा रहा है, एक दफ़े दो दफ़े बरसा बरस, तो उस जगह बैठने के बाद फ़ौरन मूड बनता है और वो सुर पैदा होता है, अच्छी दिखाई, ये सब।
जी। जी। हाँ हाँ। हम्म। हम्म हम्म। जो अंदर बस गई बात है,
हाँ, ये सब ज़रा दूसरी बात है, दिखाने वाली नहीं है, देख के नहीं कर सकते, वो जगह हो गई है, बस गई है वो।
अंदर से। हम्म हम्म।
इस लगा के एक जगह बैठ के कोई आए एक दिन दो दिन तो बसेगी नहीं, जो आएगा कि यार खुशबू कैसी, तो ऐसे ही सुर होता है।
तो तो तनमन में बस जाएगी, सुर बस जाता है। हम बात करते हैं इसकी थोड़ी देर में।
हाँ जी,
ये मुंबई से टेलीफोन पर प्रकाश जैन आपसे कुछ कहना चाहते हैं। प्रकाश जी पूछिए।
bismillah khan जी नमस्कार साहब।
हाँ बोलिए, आपको नमस्कार कर रहे हैं।
हेलो, हाँ मैं बॉम्बे से प्रकाश बोल रहा हूँ।
नमस्कार नमस्कार भाई साहब।
हाँ बोलिए।
आपने जो shehnai वादन में जो अपना इतना ऊंचा स्थान प्राप्त किया विश्व भर में, उसका विश्व भर में आपने जो इतना ऊंचा स्थान प्राप्त किया है, तो इसके पीछे आप किसको श्रेय देना चाहेंगे?
हैं जी,
इसका
क्या चीज उसके पीछे क्या?
इसका श्रेय आप किसको देना चाहेंगे?
नहीं समझ नहीं आया हमको। विश्व भर में जो shehnai बजाई खान साहब ने,
हेलो, आपने shehnai वादन में जो इतना ऊंचा स्थान प्राप्त किया विश्व भर में, उसका श्रेय आप किसे देना चाहेंगे?
हाँ हाँ, अच्छा, ये पूछ रहे हैं कि आपको इतनी ऊंचाई मिली shehnai वादन में दुनिया भर में, तो इसके लिए आप किसको श्रेय देना चाहते हैं, किसको आप चाहते हैं किसके कारण ऐसा हो पाया?
हाँ
गुरु को, पिता को, मामू को, अपने आप को?
हाँ हाँ, है है उस्ताद की, गुरु की अगर सेवा न करे, उनकी बात ना लाए सामने, तो बेईमान है वो तो।
हम्म हम्म
ऐसा नहीं है, वो तो करना ही पड़ेगा। किसने हमको सिखाया, किसने हमको बताया ये सब, ये चाल चले जिसमें खेल खिलवाड़ सब छुड़वा दिया उन्होंने, संगीत में लगा दिया, तो ये तो उनकी बरकत है, उनकी वजह से हुआ है, हमारे नहीं लगा।
जी, हम्म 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 हम्म
हाँ ये ज़रूर था कि रियाज लेने वाले भी वही थे, ताकीद लगा रहे थे, आज रियाज किया था तुमने, आज तो तुमने नहीं किया, आज तो आधी घंटा बजाया था, हाँ मैं मालूम हो गया, ये सब बातें होती थी।
हम्म। लेकिन गुरु की अपनी महिमा है, बिना गुरु के गति नहीं है।
जी जी जी, सारी सारी मेहमान है, सारी चीज़ सब उन्हीं की है।
लेकिन रियाज का भी वही प्रेरणा देते होंगे कि रियाज मत कर, लेकिन गुरु का अपना श्रेय देते हैं आप।
हाँ रियाज रियाज तो करना पड़ेगा। हाँ जी जी बिल्कुल।
ये रियाज कितने घंटे आप करते थे, बचपन की बात पूछना चाहता हूँ मैं।
देखिए बचपन में तो दस मिनट पाँच मिनट आधा घंटा बस ये, और क्या बजा नहीं रहे कुछ, हमें पता ही नहीं क्या है, और सारे गाँव पाधा नहीं, सारे पाधा इधर उधर, और गोली वोली खेल रहे हैं, लड़कों से बात कर रहे हैं।
हम्म हम्म जी, अच्छा, हम्म
लेकिन करीब करीब आठ साल चलते चलते नौ साल में हम ज़रा बड़ा साज ले लिया, छोटा बजाते थे, अब हम उसमें हम अच्छे किस्म के दम पड़ने लगी, और किसी किसी रोज़ इतना अच्छा लग रहा कि हम दिल चाहता कि उसको अब छोड़ो मत, बजाते रहो।
बजाते रहो।
जो आधी घंटे का हम घंटा डेढ़ घंटा निकल गए कभी कभी, वो करते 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 आज अल्लाह का करम है, मेहरबानी है उसकी।
तेरह चौदह साल की उम्र में शायद आपने पहली बार पब्लिक में जाकर के अपना कला दिखाई थी, इलाहाबाद में शायद
जी जी जी, सन तीस में।
सन तीस में। उसका क्या मतलब, कैसा अनुभव था आपका?
कुछ नहीं, हमारे मामू बड़े तगड़े आदमी थे, दोनों मामू, मझले मामू और छोटे मामू, एक इधर एक इधर, बीच में मैं बैठा, और मामू ने एक गद गद शुरू किया और
अच्छा, हम्म जी, हम्म
हमें याद नहीं आ रहा कौन सा राग था, because ध्यान पर नहीं है वो राग हमने और हमें चढ़ा दिया, बता दिया था।
जी। हम्म हम्म। अच्छा।
अब एक दफ़े शुरू करके वो यूँ हमको दबाया, शुरू हो जाओ।
हम्म, हो जाओ।
अब हम चले उसमें,
हम्म हम्म।
शायद केदारा था, ऐसे। अब मामू चुप बैठे हैं, साल ये है ना ना आ ताली बजने लगे और उस वक्त माइक वाइक नहीं था,
चलिए खान साहब, ये बहुत बड़ी चीज़ हुई है हमारे लिए, आपके लिए नहीं, क्योंकि जितने भी आपको पुरस्कार मिले, 1961 में शायद padmashree आपको मिला था, मुझे याद है,
मिला तो वो हमें याद नहीं है।
वो भी याद भी नहीं होगा। उसके बाद padmabhushan, padmavibhushan, पता नहीं क्या क्या, और सैकड़ों आपको उपाधियां मिली, इसमें कोई शक नहीं।
<laughs> जी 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 जी
और आज आपको bharatratna दे करके हम गौरवान्वित हो रहे हैं, मतलब देश गौरवान्वित हुआ है।
जी जी
इसलिए आपने तो जो कुछ किया उसके सिलसिले में हम कुछ नहीं दे सकते थे, लेकिन हम अपने आप को गौरवान्वित महसूस कर रहे हैं कि एक ऐसी शख्सियत हमारे बीच है जिसको हमने bharatratna से नवाजा और जो हमारे साथ में है, हमारी है।
हम्म
बहुत बड़ा एहसास होता है ये। इतने सारे आपको इनामात मिले, इतनी शोहरत मिली, इतने पदवियाँ मिली, डीलिट वगैरह आपको दी डॉक्टरेट से, भले ही आपने पढ़ाई ना की हो पहली क्लास में जा करके, लेकिन डीलिट तक आपको चार चार पाँच पाँच मिल चुकी, दुनिया भर से मिली। इनके बारे में जब आपको इस तरह के पुरस्कार मिलते हैं, bharatratna मिला, तो क्या ख्याल आता है आपके मन में?
ख्याल नहीं, खुशी तो होती है, लेकिन उसके बाद हम कभी कभी ये सोचते हैं कि ये हमने मांगा नहीं, हमको मिला।
हम्म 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 हम्म।
और मैं अपनी गवर्नमेंट को बधाई देता हूँ कि उन्होंने कुछ थोड़ा सा ख्याल तो किया, हम हैं नहीं इस लायक, लेकिन उन्होंने हमारा ख्याल किया।
नहीं, लायक तो आप हैं, इसमें कोई शक नहीं, बिना लायक के कोई नहीं देता खान साहब।
ऐसी सूरत में हम ये चाहते हैं और हमारा दिल ही कि मेरे मालिक तू मुझे इतनी ताकत दे दे कि थोड़े सुरों में और मज़ा आ जाए, बस।
क्या बात है, क्या बात है खान साहब, आपकी इसी विनम्रता पर तो हम फिदा हैं सारे के सारे।
<laughs>
मुझे याद है आपने एक बार कहा था, ऐसे ही किसी padmabhushan के समय आपने कहा था कि ज्ञान जो है वो फलों से भरा हुआ पेड़ है, जितने ज़्यादा फल होंगे उतना और झुकता जाएगा।
बिल्कुल।
तो ये जो आपकी विनम्रता हम देखते हैं, ये झुकाव जो है आपका कि झुक जाना, मैं समझता हूँ यही आपको और ऊंचा ले जाता है।
जी जी
जो जितना नीचा होता है वो उतना ऊंचा जाता है। बहरहाल हम सब बहुत खुश हैं इस बात से कि हम आपको इस bharatratna से नवाज सके और हमारे बीच आप जैसी शख्सियत हुई। मैं आपसे बातचीत कर रहा था आपके इलाहाबाद वाले पहले कार्यक्रम की, उसके बाद उस समय आपके भाई साहब भी आपके साथ गाते थे, बजाते थे, और दुर्भाग्य से उनका इंतकाल हो गया।
जी जी। हाँ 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 हाँ, हाँ।
आपने उसके बाद बजाना छोड़ दिया, मैंने सुना है, ऐसा कुछ था?
हम्म। नहीं, छोड़ क्या दिया, सदमा हुआ ना। अब आप सोचिए कि बूढ़े बात हमारे बूढ़े और भाई के अच्छे अच्छे लड़के, और उन लड़कों में भी आंख कमज़ोर की की उनको चश्मा दिलाओ और ये करो वो करो, या अल्लाह हम क्या करें अकेले, तो रोते थे।
जी। हम्म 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 स्वाभाविक है।
और दिमाग हमारा वो हो रहा कि क्या करें। आखिर में हमने देखा कि अगर हम ऐसे ही चलते हैं तो बड़ा मुश्किल हो जाएगा, फिर संभालेगा कौन?
हम्म।
और इसका ये मतलब है कि हम shehnai भी छोड़ दें तो कैसे रोटी खाएंगे हम लोग।
हम्म हम्म।
बस एक दफ़े फिर फातमान गए, जहाँ हम जाते हैं जुमेरात को, वहाँ गए, मौला के दरबार में गए।
जी। अच्छा। हम्म हम्म।
हम कहा मौला मैं परेशान हूँ और हम एक दफ़े कह रहे हैं ये हमारी परेशानी दूर कीजिए आप, और मैं जा रहा हूँ, बस आदाब करके हम चले।
हम्म।
अब तो धमक के रियाज करें तो फिर आगे बराबर मज़े में।
अच्छा, क्या बात है।
<laughs> हाँ।
मैं इसके आगे भी चलूँगा। इस बीच टेलीफोन पे एक और सज्जन है, मोनी आशीष। मोनी पूछिए, क्या पूछना है?
हेलो।
हाँ जी बोलिए।
हाँ जी, आ, मेरा सवाल ये है कि आ, खान साहब की मेहनत का ये अंजाम हुआ है कि एक तरफ shehnai का महत्व इतना बढ़ गया है कि हम दिवाली के रोज ये मानते हैं कि लक्ष्मी का प्रवेश इनकी shehnai से के साथ ही होता है, और दूसरी तरफ ये सिर्फ एक शादी में बजने वाला वाद्य बन के रह गया है, जिसकी पॉपुलैरिटी आज युवा पीढ़ी में कम से कम उतनी ज़्यादा नहीं है।
जी। हाँ हाँ, सही बात है। हाँ हाँ। हाँ हाँ।
तो क्या खान साहब आपको ये नहीं लगता कि इसका फ्यूजन आजकल के इंस्ट्रूमेंट के साथ होना चाहिए, जिससे कि इसका महत्व और भी बढ़ सके और ये और भी रेलेवेंट हो जाए आजकल के टाइम्स में?
हाँ। हाँ, ठीक। तो खान साहब ये पूछ रही थी कि शादी ब्याह में बजता है, लक्ष्मी पूजा होती है हमारे यहाँ, तब भी हम आपकी shehnai को बजाते हैं, लेकिन आपने उसको उस छोटी सी जगह से उठा के बहुत आगे तक पहुँचा दिया, पर उसके बावजूद नई पीढ़ी जो है, हमारे नई जो कौम पैदा हो रही है, उनको इतना लगाव इससे नहीं है। कि आपको ऐसा नहीं लगता कि कुछ और इसमें जोड़ा जाए कि नए इंस्ट्रूमेंट्स के साथ में इसका कुछ संगति बैठे ताकि और पॉपुलर हो? ऐसा सवाल है इनका।
ऐसा नहीं है, इसमें किसी के तरकीब और किसी हिसाब से जो उस्ताद और गुरु कह रहा है उसके बाद पर हमको ईमान रख के पहले चलना है।
हम्म हम्म। जी।
पुख्ता गुरु तो पच्चीस से निकल आएंगे, ये भी है वो भी है वो भी उस्ताद है, लेकिन हर एक की बात को लेके चलना मुश्किल है।
हम्म हम्म।
एक साधे सब सधे और सब साधे सब जाए, एक तो ऐसी सूरत में हमको वो लेके चलना है।
सब सद है, क्या बात है।
और राग अब हम क्या बताएं, हमारा रियाज कैसे होता था, एमन ले लिया जी, बस सिर्फ एमन, तो डेढ़ पौने दो घंटा हम बजाएंगे उसको रोज डेली, और चार राग दूसरा बजाएंगे, अस्थाई अंतरा संचाई भोग जो कुछ भी है चारों उलट फेर कर लेंगे।
हम्म हम्म। हम्म हम्म। अच्छा। हम्म हम्म। अच्छा।
तो कल बजाएंगे वही एमन फिर, और चार राग दूसरा बजाएंगे, हाँ, और फिर उसके बाद बजाएंगे तीसरे तो वही एमन, और फिर चार राग।
हम्म हम्म। अलग वाले को। हम्म हम्म।
इस तरीके से जितने राग हमारे और हैं वो भी आ रहे हैं और वो तो तैयार ही।
हम्म हम्म। और तैयार है ये,
ऐसे सूरत में अगर चार छः राग कब्जे में आ गया कि जब चाहेंगे हम वैसे निकल जाएंगे तो तो हो जाएगा।
काम हो जाएगा।
<laughs>
बहुत अच्छी बात कही आपने। मैं जो पूछ रहा था मैं फिर वहीं जा रहा हूँ, क्योंकि मैं आपके ज़ुबानी आपकी कहानी सुनाना चाहता हूँ अपने सारे दर्शकों को।
जी।
मैंने आपके भाई साहब की बात की, एक ज़माना ऐसा भी आया था जब आपने सोचा था कि हम अब ये बजाना छोड़ दें और कपड़े की दुकान खोल लें, सही बात है ना?
जी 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 जी।
तो वो क्या था, मतलब क्यों हुआ ऐसा?
नहीं, कपड़े की दुकान क्या खोल दे। भा, भाई ने कहा कि यार ये क्या करें। हम कहा भैया क्या करें क्या, अरे भाई सवाल ये है कि कुछ करना तो ही है।
जी।
और आप जानते तो उस ज़माने में अधेला भी चलता था, है ना?
आधा आधा पैसा।
हाँ, आधा पैसा।
हम्म
और अधेले का हम गरम मसाला लाते थे। गरम मसाला में लौंग भी है एक, और चार पांच, हाँ, बस छोटा अधेले में।
हम्म और दालचीनी भी है। हम्म
यार क्या हो गया ज़माने में, तो सब चलता था। तो भैया से हमने कहा भैया ऐसा करो, और जब हमारी इतनी दोस्ती है तो हमारे बहुत से दोस्त मुंबई में हैं, वहाँ अहमदाबाद में हैं, किसी से कह देंगे मिल वाले हैं हमारे दोस्त हैं, उनसे कपड़ा मंगवा लो, दो चार दो चार गांठ यहाँ आगे और बेचेंगे।
हम्म अच्छा। हम्म हम्म
ये सब सोच के फिर हम कहा कि भैया एक मुंशी रखना पड़ेगा, हम हिसाब नहीं कर सकते, अगर इस हिसाब किताब करेंगे हमारा संगीत हमारा गड़बड़ हो जाएगा, हमको छोड़ना पड़ेगा।
<laughs> हिसाब किताब के
लेकिन मैं, हाँ तुम तो ठीक कह रहे हो, भाई साहब कह रहे हैं। यूँ ही सोचते सोचते हम कहा अभी हम लोग कोई काम नहीं कर, बस वही हम एक साल
<laughs> हम तो यही बजा लेंगे। मतलब ये हिसाब किताब ने डरा दिया आपको। मुझे नहीं लगता अब भी आप हिसाब किताब कर पाते होंगे।
है ना, नहीं सवाल पैदा होता है भाईजान कि है ना, ये हिसाब तो करना ही पड़ेगा।
पड़ेगा
संगीत में जो हम चल रहे हैं, एक तेरह मात्रे का, बारह मात्रे का ताल है, चौदह मात्रे का ताल है, सोलह मात्रे है ना, संगीत हिसाब है, तो सभी हिसाब में, ये भी हिसाब में है।
तो वो हिसाब तो करना आता है आपको अच्छी तरह से। <laughs> अच्छा,
हम कहा भैया हम लोग से नहीं होगा, अगर उसको रखते हैं तो पता नहीं सही लिख रहा गलत लिख रहा, जो बताएगा भैया।
गलत <laughs> हाँ, अपने हाथ में तो है नहीं।
जी
बहरहाल वो सुनीता नायक मुंबई से आपसे कुछ पूछना चाहती हैं। सुनीता जी, क्या पूछना है आपको?
हेलो।
जी,
हाँ, खान साहब को मेरा नमस्कार। मुझे यह पूछना है कि वो बचपन से shehnai बजा रहे हैं तो उसके लिए उन्होंने खास कुछ परहेज किया था, मतलब डाइट या एक्सरसाइज उसकी ज़रूरत होती है?
किस चीज़ की?
डाइट या स्पेशल डाइट या स्पेशल एक्सरसाइज कुछ होते हैं जिससे ये फूक के बजाते हैं तो उनको तकलीफ तो होती होगी ना, तो उसके लिए कुछ खास उन्होंने ये किया था क्या परहेज?
हम्म ये जानना ही चाहती हैं सुनीता जी कि आप जब बजाते हैं shehnai तो काफ़ी ताकत लगती है, सांस भी फूलता है, इसके लिए कुछ ख़ास तरह का खाना आपको खाना पड़ता है?
जी, हाँ हाँ, नहीं नहीं, कुछ नहीं, जो खाना पकता है वही खाया है।
भोजन के लिए कुछ रखते हैं आप? हम्म हम्म हम्म
लेकिन याद रखिए क्या हुजूरे वाला कि जो पहले खाना खाया असली खाते थे हम <laughs> वो काम आ रहा है।
वो अभी तक काम आ रहा है। <laughs> हम्म
जो खाद पहले पड़ती थी जिससे दाने निकलते थे, वो, वो सब चीज़ें हमें असली में, दो बादाम की ताकत ही क्या है, लेकिन अगर दो बादाम और थोड़ा शहद मिलाए, असली शहद, और थोड़ा सा चना रात का फूला है खा लिया, वही काफ़ी है।
हम्म जी। हम्म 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 मतलब सारा राज जो है वो असली चीज़ में शामिल है, तभी असली राग निकलते हैं।
जी जी। और उसके साथ साथ रियाज में भी ऐसे ही है, जिस वक्त अगर खाना नहीं खाया है और डूब गई है तबीयत, तो भूख लगी है, लेकिन यार ज़्यादा अब इसमें जो लग गए तो सब खत्म हो गया, खाना वाना भूल गए। जब
लेकिन आप तो खान साहब खाने से पहले ही रियाज किया करते हैं हमेशा, जहाँ तक मुझे ध्यान है।
जी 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 जी, खाना नहीं खाते थे, रियाज करते थे।
हम्म।
अगर ऐसा है कि अब अब नहीं चल सकेंगे, थोड़ा पाव भर दूध गाय का थन का, हाँ, और ज़रा सा कुछ इसमें शक्कर को थोड़ी सी है वो रखा है, बादाम पिसा हुआ रखा है, थोड़ा सा चाटा, डैंग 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 डैंग, और बड़ा मज़ा ले रहे हैं, राग नहीं बजा रहे, गंगा जी की तरफ शहनाई कर दिया, <laughs> उसी तरफ बजा रहे हैं।
गायक शुरू हो गया। इस बीच श्रीनिवास मुंबई से आपसे बात करना चाहते हैं।
हाँ हाँ, बिल्कुल बिल्कुल,
श्रीनिवास जी पूछिए, क्या सवाल है आपका?
हॅलो, मी विक्रोळीवरनं बोलतो आहे, श्रीनिवास मोरे.
जी हाँ बोलिए,
तो खान साहेब खान साहेबांनी हिंदीमध्ये आपलं म्युझिक दिलं आहे काय शहनाईचा?
किसमें म्यूजिक दिया है? जरा हिंदी में बोलिए ना, जरा खान साहब भी समझ जाएंगे।
गुंज उठी शहनाई. नहीं, खान साहब, आपने गूंज उठी शहनाई में आपने म्यूजिक दिया था क्या ये, और दूसरा कोई फिल्म में दिया है क्या?
अच्छा हाँ हाँ, अच्छा, ये फिल्म गूंज उठी shehnai में आपका म्यूजिक था, उस बारे में पूछ रहे हैं कि वो आपने दिया क्या, और भी किसी फिल्म में आपने कोई संगीत दिया था?
हाँ जी, नहीं, दिल का खिलौना है टूट गया दिल का है, ये ये तरस हमारी है और हमारे यहाँ की चीज़ थी।
टूट गया जी। हम्म।
फिल्म में दे देने के बाद हमसे ये कहते फिल्म वाली चीज़ बजाइए आप, अरे यार उल्टा हो गया, ये तो हमारी <laughs> चीज़ है, फिल्म वाली क्या बजाए, सब चलता है।
<laughs> अच्छा।
लेकिन पब्लिक पसंद चीज़ है, बस हम क्या बतावें, अगर सुर में चले तो बकौल शख्स है कि अगर गाली भी तो हम सुनने के लिए तैयार हैं।
हम्म हम्म। क्या बात है, क्या बात है, सुर में होनी चाहिए बात जो हो।
<laughs>
लेकिन फिल्मी म्यूजिक देने में आपको किस तरह के अनुभव हुआ था?
जी
जब आपने दिया तो कुछ रुकावटें आपको महसूस हुई कि इसके लिए आपको?
कुछ नहीं, वसंत राव देसाई गूंज शनाई की बात कर रहा हूँ, और विजय भट्ट और शंकर भट्ट, ये दो भाई, ये लोग उसको खर्चा करने वाले, बनाने वाले, और ये उसमें लेते थे ये वसंत राव देसाई।
हम्म। हाँ हाँ जी। हम्म
तो ये हमारे जान पहचान के थे, हमारे पास आए कि यार ऐसी सी बात है, तुम कहा अरे यार राव साहब हमको कहाँ ले जा रहे हो, फिल्म में हम कहाँ आने वाले हैं, बहुत झटका दिया हमने, कहा यार हमको मत ले जाओ।
हम्म हम्म
नहीं यार खान साहब आइए आइए, दोस्ती है चलो। हम कहा चलो। हम कहा देखो भाई ऐसा है कि हम सुनते हैं कि वहाँ ज़्यादा डांट डपट जी हो जाती है फिल्म के वाले के, ना ऐसे क्योंकि यार ये सब हम नहीं सुनेंगे, अगर ऐसा होगा तो हम अभी से कहते हैं कि आप तशरीफ़ ले जाइए, हमें नहीं चाहिए।
हम्म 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 हाँ हाँ।
तो सब बात मंजूर किया।
हम्म
तो यकीन मान लीजिए कि एक हफ्ते तक सब पड़े ही रहे बम्बई में, और एक हफ्ता उनका यार ये क्या तमाशा हो गया।
हम्म। अच्छा।
तो हमसे कहा, हम कहा राव साहब ये क्या हम बम्बई घूमने आए हैं या खाली खाना खाने आए हैं, क्या मतलब है?
हम्म।
लेकिन खान साहब अच्छा कल आइए, कल गाड़ी भेजा, आप गए। तो हमसे कहने के देखो लड़का सीखता है तो क्या होता, तो बजा रहे हैं हम, और उसके बाद ज़रा शादी ब्याह होती तो उसको कैसे वो बजा रहे, ऐसे करते चलते।
ये बजा दिया,
लेकिन खान साहब कोई ऐसी तरज भी होती है जिसको आप भी पसंद करते हो, तो ये दिल का खिलौना जो है ये बरसे बदरिया सावन की हो बरसे बदरिया, ये इसे लगा के चले।
ये आपने सुना। बरसे
बड़े खुश हुए सब। तो आखिर में करीब डेढ़ दो घंटा ऐसे ही रहा। हम कहा यार रखो, हम कहा भैया अब हम जा रहे हैं, अब दो बज गया रात का, दिन का, हम चले।
हम्म। हम्म।
दूसरे हम कहा भाई राव साहब रिकॉर्ड विकॉर्ड कब शुरू करेंगे?
हाँ।
तो जब गए तो खान साहब रिकॉर्ड हो गया।
हो गया था उसी समय, आपको पता ही नहीं चला।
<laughs> हम कहा यार ये कैसे किया भाई?
क्या?
तो दो चीज़ और बाद में हम हम कहा नहीं राव साहब दो चीज़ हम ये जो है फिर से करेंगे। कहा हाँ हाँ कोई और। तो दो चीज़ बाद में दे दिया। वो जो चला है तो फिर न पूछिए, जहाँ जा रहे खान साहब जरा गूंज है।
जरा गूंज उठी shehnai.
और उस वक़्त मुग़ल आज़म चलने वाला था बड़े धूम के साथ।
हाँ हाँ।
तो शंकर राव और ये बट ये लोग कहने कि यार तो मार खा जाएगी पिक्चर, क्या करें। लेकिन बाद मालूम है कि अभी एक दो महीना और लगेगा, बस खर्च निकाल लेगा।
तो दो महीने में तो आपने धूम मचा दी।
<laughs>
हम आपकी बम्बई यात्रा की बात भी करेंगे।
जी
इस बीच मुंबई से ही कमलेश सिंह कुछ पूछना चाहते हैं आपसे। कमलेश जी पूछिए।
जी जी,
कमलेश जी, हाँ बोलिए।
हाँ जी, आदाब खान साहब, आदाब।
हाँ आदाब।
आधा बरस है, आधा बरस।
आ, मैं बनारस का ही रहने वाला हूँ और इसके नाते मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि क्यों नहीं बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी में उसके म्यूजिक कॉलेज में एक स्पेशल कोर्स कराया जाए जिससे shehnai जिंदा रहे और आगे फले फूले।
ये कह रहे हैं कि बनारस के हैं और ये चाहते हैं कि बनारस विश्वविद्यालय में जो म्यूज़िक का सेक्शन है उसमें shehnai के लिए अलग से कोर्स क्यों ना शुरू किया जाए ताकि shehnai आगे भी ज़िंदा रह सके।
हाँ अच्छा, नहीं वो तो करना चाहिए, हम नहीं करेंगे, हमारे बस की बात नहीं है। हम खाली अब खाना खाते हैं, नमाज पढ़ते हैं और थोड़ा सा संगीत का काम बस।
थोड़ा संगीत करते हैं।
और जितना कारोबार है उनके जिम्मे लगा दिए, लड़के जो हैं वो साथ में बजाते हैं, उनको समझा दिया कि भाई तुम ऐसे चलो, तुम तुम खरज मध्यम की संगत किया करो, तुम खरज पंचम की सर, ऐसे सब बतला रहे
लेकिन जो विश्वविद्यालयों में या कॉलेजों में जो संगीत पढ़ाया जाता है और जिस तरह से आपने संगीत पढ़ा या सीखा उसमें बहुत अंतर है।
हैं। जी जी,
आपका क्या ख्याल है आज जिस तरह की संगीत की पढ़ाई होती है?
माफ़ कीजिएगा, मैं खुश तो हूँ, ज़रूर होना चाहिए, लेकिन एक बताइए कितने स्कूल हैं संगीत के खाली बम्बई में और पूरे हिंदुस्तान में कितने होंगे, जोड़िए, है ना।
हम्म गिनती के हैं। हम्म
तो फैयाज खां कोई निकला वहाँ से, अब्दुल करीम खां कोई निकला, गुलाम अली खां कोई निकला, अमीर खां कोई निकला?
हम्म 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 हम्म।
एक बताइए, एक। ये है, वो पढ़ाई लिखाई अलग है, सुर में तासीर पहना अलग है।
वो तासीर कैसे आएगी ये मैं आपसे पूछूंगा थोड़ी देर बाद।
वही हाँ जी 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 हाँ,
इस बीच कोई और कुछ पूछना चाहते हैं। अंधेरी से रघुबीर। रघुबीर जी पूछिए, क्या सवाल है आपका?
हाँ जनाब खान साहब को आदाब।
आदाब है।
<laughs> साहब जी, आ, आपकी जो शहनाइयाँ और सुंदरी जो बजाई हैं उनमें से कौन सी ऑडियो कैसेट हमें चुन चुनना है, ये तो हम कंफ्यूज में पड़ गए हैं साहब जी।
जी। हम्म हम्म
तो हमें मरहूम अल्लाह रखा साहब और जनाब जाकिर हुसैन साहब की जो तबले में साथ हैं, ऐसे कोई ऑडियो कैसेट के नाम बताइए कि जिसके वजह से हम जो खरीद करके हम लुत्फ उठाएं उनका।
हम्म।
खान साहब ये जानना चाहते हैं कि कोई चीज़ जो आपको बहुत पसंद हो, आपका कैसेट वो सुनना चाहते हैं तो कौन सा कैसेट उनको खरीदना चाहिए जिसमें उनको बहुत मज़ा आए?
जी। देखिए मैं बताऊं, जहाँ तक अस्थाई अंतरे का सवाल है वो तो याद करना ही पड़ेगा, लेकिन बहुत सी हमारे बनारस की चौ चैती है और क्या होली है और कजरी है, ये सब चीज़ें उसको याद रखें नहीं, धुन याद रखते हैं, उसकी तरस जो है उसका नक्शा वो हमें याद है।
हम्म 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 अच्छा।
तो अब सवाल ये कि अब सब बोल याद रखें, हम बोल याद रखेंगे अपना अस्थाई अंतरे का, इस वजह से वो नहीं है, लेकिन हम तरस याद रखते हैं और हम सुनाते हैं।
<laughs> रघुवीर जी ये तो संगीत की सरिता है, जहां से आप चुल्लू भर पानी ले लेंगे आपको मज़ा आ जाएगा। जो चीज़ आप सुनना चाहें जब जो मिल जाए उसे सुनिएगा, ऐसा ही कुछ खान साहब कहना चाहते हैं। तो खान साहब मैं आपकी बात कर रहा था, मुंबई आए थे पहली बार आप शायद 1942 में, उस समय के कुछ अनुभव हमें बताइए ना।
हाँ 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 हाँ। अरे भाई बहुत सी चीज़ें ऐसी थी, ना हमको कोई जानता था ना हम किसी को जानते थे।
हम्म हम्म मुंबई आए कैसे थे आप पहली बार?
रेडियो में आए थे, दिनकर राव साहब उसमें थे और बुखारी साहब का ज़माना था, असिस्टेंट डायरेक्टर बुखारी थे।
अच्छा, रेडियो में। हम्म हम्म हम्म
तो हम जब आए तो दिनकर राव जानते थे, हम लखनऊ से प्रोग्राम करते थे, ये लोग सुना करते थे।
हम्म हम्म
जब यहाँ आए तो हम गए कि भाई हम आ गए, हमारा प्रोग्राम कैसे है, कल है, कल से शुरू होगा। तो दिनकर राव आ गए, अरे खान साहब आइए, और बड़े अखलाक से मिले। हम कहा साहब तो कल कै बजे? कि सवा सात बजे आपका है सुबह।
सवेरे
हम कहा भैया तो गाड़ी वाले, कि खान साहब गाड़ी गाड़ी यहाँ नहीं है और इसका अभी इंतज़ाम नहीं हुआ।
गाड़ी नहीं होगी।
तो हम कहा कोई फिक्र नहीं, हम आएंगे। तो विक्टोरिया के लिए उस पर बैठ के हम लोग सुबह और नमाज़ पढ़ा और और थोड़ी दूर था बिल्कुल, आ गए वहाँ।
अच्छा। हम्म मैं इसकी बात आपसे खान साहब माफ़ करना बीच में काट रहा हूँ, क्योंकि बड़ौदा से इंदिरा जी कुछ पूछना चाहती है, इंदिरा पटेल, पहले वो बात कर लें फिर मैं करता हूँ।
जी हाँ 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 जी हाँ जी,
इंदिरा जी क्या सवाल है आपका? इंदिरा पटेल, मुझे लगता है फोन।
हेलो खान साहब आदाब।
हाँ बोलिए।
आदाब है
आ, हम आपसे ये कहना चाहते थे कि जब हम रेडियो अहमदाबाद में एक बार आपका प्रोग्राम देखने आए थे तो आप रियाज कर रहे थे और छत की तरफ देख रहे थे और आपकी आंख से आंसू बह रहे थे।
जी,
हम समझ सकते हैं कि आपने सुर के द्वारा कुछ ऐसा एहसास किया।
जी जी। हाँ।
ऐसा कोई भी कलाकार को सुर का ऐसा एहसास कब होता है?
हाँ जी।
ये पूछना चाहती हैं कि सुर का एहसास जो आपको उस समय हुआ था जब आप रियाज कर रहे थे और छत की तरफ देख करके आप आंसू बहा रहे थे, तो वो एहसास कब पैदा होता है कलाकार में?
नहीं जी, वो हर वक्त हर वक्त नहीं चलता ये, वो कभी कभी होता है और होता है और ज़रूर होता है, और वो एक दफ़े का नहीं है, ये हमारे कई दफ़े का है ऐसा वाक़या।
हम्म हम्म
तो जिस वक्त वो छू ऐसे करते एक दो चक्कर लगाने के बाद आंख में आंसू आने लगता है। <laughs>
मतलब अक्सर नहीं होता ये, कभी कभी होता है,
जब सब तबीयत डूबे के तो जय दफे तबीयत डूबे तब तो उतनी आएगा। और हाँ, लेकिन किसी वक्त ऐसा भी है भाई shehnai बजाओ और प्रोग्राम करो, चलो चल रहा है।
डूबना पड़ता है, वो तो कभी कभी होता होगा।
हाँ
लेकिन जब आप अपने लिए बजाते होंगे रियाज करते समय, या जैसा क्या बताते हैं गंगा के किनारे जाके आप बैठ जाया करते थे, गंगा जी के भीतर भी आपने तो जा कर के नाव में बजाया है।
जी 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 जी। उस वक़्त उस वक़्त हम उसको साफ़ करते हैं, जो मुश्किल चीज़ है असरा लपेट में आ रही है उसको हम साफ़ करके जाते हैं। जब तक साफ़ नहीं होती तो हम ज़िद, हमारी उसकी लड़ाई होती है, ज़िद हो जाती है, हम तो साफ़ निकलेंगे।
अच्छा।
हाँ, और जब वो निकलने लगे तो गंगा किनारे बैठे या मज़ार शरीफ पर, अल्लाह तेरा शुक्र है, आ गई वो बात।
हम्म हम्म हम्म। क्योंकि काशी विश्वनाथ के मंदिर में बैठ कर के आप बजाते रहे, उससे पहले बालाजी के मंदिर में आपके पिताजी वालिद भी बजाते थे।
जी जी, बहुत बजाया, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। इसमें हम गलत नहीं बोलेंगे, हमारा रिकॉर्ड है ये, हम नहीं, हमारे मामू, हमारे नाना, हमारे परनाना, ये सब तनख्वाह मिलती थी महाराज ग्वालियर की तरफ से, छत्र चलता था।
हम्म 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 हम्म।
अब अब वो सब बात नहीं है बहरहाल।
अच्छा, एक बात, एक ज़माने में ये राजा राजघराने जो थे ये संगीत को, मौसीकी को काफ़ी प्रश्रय देते थे।
जी। अरे बाबा, ये सब कलाकार जितने भी चोटी के थे सब राज दरबार ही में तो पले हैं, ये घर में कहाँ पले हैं?
हम्म हम्म। अब तो राज दरबार है नहीं पिछले पचास सालों से, तो क्या इससे कुछ असर पड़ा कि लोगों की रियाज में सीखने में?
हाँ, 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 क्या करें, होना हुआ ना, घबरा न गए कि अब क्या करें यार, कहाँ जा, वहाँ तो तनख्वाह भी मिल रही है, अगर हम रियाज नहीं किया है आज तो कोई हर्ज नहीं, तनख्वाह तो मिलेगी, महीना ख़त्म हो रहा।
हम्म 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 जी।
और इनाम इकराम मिलता था, कंठा मिलता था, सोना है, सकड़ी मिलती थी, कुछ नहीं है तो शाल मिल रहा है, ये सब बात याद।
सोना, हम्म हम्म।
अरे खैर उसको तो छोड़िए, संगीत जिंदाबाद, हिंदुस्तान जिंदाबाद।
हाँ, बहुत अच्छे, संगीत जिंदाबाद, ये खान साहब का संदेश है हमारे लिए।
<laughs>
इस बीच यमुना बाई मुंबई से कुछ पूछना चाहती हैं आपसे।
हाँ हाँ।
यमुना बाई जी पूछिए।
हेलो हेलो, हाँ, मैं यमुना बाई जाधव बोलता है।
जी बोलिए। बोला
हाँ, हमारे मे, मेरे को इसके बातचीत करने का खान साहब से, तो जरा दे दो, बोलो।
जी। हाँ बोलिए आप।
बोलता बोलता है मैं।
हाँ
तो ये आवाज कम के जरा आवाज। हेलो हेलो, हाँ मैं बोलता है, मैं के जाधव का पत्नी मुंबई से बोलता है, खान साहब से बोलो, और मेरे को जरा बात करने का है।
हाँ, खान साहब बोल, खान साहब बोल रहे हैं, सुन रहे हैं, बोलिए आप। हाँ हाँ हाँ, तो आप बोलिए ना, खान साहब से क्या पूछना है आपने, क्या बात करें वो खान साहब उनका आदाब।
वो मुंबई से मेरा क्या जाधव का पत्नी ना मैं बोलता है, उसको बोलो, और मेरे का पोते का जरा बात करने का है,
हाँ अच्छा, खान साहब यमुना बाई आप अपने पोते से आपकी बात करवाना चाहती हैं और आपको आदाब कह रही हैं।
जाधव। हाँ, मैं मेरे से भी, मेरे को भी बोलने का है।
हाँ
बम्बई में क्या जाधव था ना, वो उसको पहचानता है।
हाँ अच्छा जी।
अभी आदमी गुजर गया हमारा। हाँ, तो बिस्मिल्लाह का वो भी shehnai बजाते थे बम्बई के बड़े के आर जाधव।
हाँ हाँ, इनके पति शायद आपको जानते थे, ऐसा इनका कहना है, इनका अब देहांत हो चुका है, लेकिन वो आपसे बात करना चाहती हैं, आदाब सुनना चाहती हैं आपके मुंह से।
हाँ।
नहीं, हम देखिए, हम सबके लिए दुआ करते हैं और मालिक सबको अच्छा रखे, और हमारे जितने प्रेमी हैं संगीत वाले उनके लिए ख़ास दुआ करते हैं कि अपने बच्चों को थोड़ी संगीत ज़रूर सिखाएं।
हाँ। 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 हाँ खान साहब, मैं आपसे बात करती, मेरा पोता अल्लाह रखा के पास सीखता था तबला, अभी तो वो गुजर गया है ना, तो उसका लड़का जाकिर हुसैन के पास जाता है, अठारह साल का है।
हाँ हाँ। हाँ। अच्छा।
अभी तो बीच में आया था इधर, तो तो आप मिला, मैं अवार्ड लिए तो आपको मिला, बहुत अच्छा हुआ।
हाँ। हाँ हाँ, आप इनका पोता आप आपसे मिल चुका है, उन्हें
सौ साल जियो।
अच्छा अच्छा,
बहुत अच्छा लगा था और वो तबला सीख रहे हैं इस समय इनके पोते।
हाँ हाँ ठीक है, कोई कोई हर्ज कोई नहीं,
हाँ।
जो आप जो कह रहे हैं कि संगीत सीखिए, वो सीख रहे हैं संगीत।
हाँ।
नहीं ज़रूर सीखना चाहिए और रियाज करना चाहिए।
हाँ। हाँ।
यमुना जी बहुत बहुत शुक्रिया आपका।
हाँ, पोते से बोलता है, आप बोलेगा पोते से?
हाँ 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 बोलिए बोलिए, उससे बुलवाइए, बात कराइए, उससे कहिए बात करे।
हाँ हाँ, देख तुला बोलत असते कैसा हलकट है ना, हमारा पोता देखो कैसा करता है।
क्या क्या नाम है बेटा आपका? हाँ बोलने दो उसको।
ए बोलत तुला तुला बोलत होता काय करतो?
<laughs> खान साहब देखिए, देखिए पोते से लेके दादी तक आपसे बात करने के इच्छुक हैं।
अच्छा जी, जीते रहो, खुश रहो, तंदुरुस्त रहो। <laughs>
ये ये आपके, हाँ ये आपके संगीत का जादू है जो उनके सर पर चढ़कर बोलता है।
जी जी
आपने रेडियो की बात शुरू की थी, मुंबई में जब आए थे तो रेडियो पर आप सुनाने लगे थे। रेडियो ने बरसों तक अपना कार्यक्रम शुरू करते थे, जब सवेरे मंगलाचरण जब होता था तो आपकी shehnai से होता था, बरसों बरसों रहा, आपके छोटे छोटे टुकड़े उन्होंने ले लिए थे।
हम्म हम्म, जी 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 जी
तो रेडियो उस ज़माने में मुझे याद है कि मीलों लंबी लाइन लगती थी आपके कार्यक्रम के इनविटेशन लेने के लिए, रेडियो कार्यक्रम के लिए।
जी जी।
तो रेडियो कार्यक्रमों के बारे में आपकी क्या राय है कि उससे संगीत का कितना विकास हुआ?
नहीं नहीं, अच्छा हुआ।
हम्म
अब आप सोचिए, सुबह का आइटम है और दिन का राव साहब से पूछा भाई हमें क्या है, कि साहब आपने लिखा है ना कि ललित बजाएंगे, हम कहा हाँ।
हम्म हम्म
और उसके बाद अब जो आइटम आएगा आधा घंटा पैंतालीस मिनट बाद तुम थोड़ी बजाएंगे, लिखा कि हाँ, तुमका पहले हम ललित बजाएंगे, ये सब कह दिया।
हम्म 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 हम्म
और जब स्टार्ट हुआ है तो मैं क्या बताऊं कि स्टूडियो में ऐसी अच्छी खुशबू, कुछ सेंट छिड़का था जिसकी वजह से मूड बन गया।
हम्म सेंट लगा रखा होगा। हम्म हम्म
अब हमने खाली ललित का खाली एक थोड़ा सा जम के जो शुरू हुए तो मूड बन गया मेरा, अच्छी बजी ललित हमारे मन की।
हम्म क्या बात है, आपके मन की हुई।
हाँ बस अब ना पूछिए कि अब जो आइटम खत्म हुआ वहीं आदमी भर भरा के आ गए, क्या बम्बई सर्कल वाले हैं, क्या दादर सर्कल वाले हैं, अरे हमका यार ये तो तमाशा हो गया।
हम्म हाँ
तो मुश्किल तमाम वो भी टोड़ी ही बजाया और बड़ा।
<laughs> हाँ हाँ
फिर हम आए थे तीन दिन के लिए, ढाई महीना रुक गए।
ढाई महीने रुके आप यहाँ।
मुंबई जगह ही ऐसी है, यहाँ जो आते हैं ना, ये माया नगरी है, पकड़ लेती है लोगों को। इस बीच
नहीं, यहाँ कदरदान हैं लोग, यहाँ के सुनने वाले।
हम्म हम्म
अब मराठे कौम बहुत अच्छे, इसके जानने वाले हैं, तो वो ये नहीं देखते अरे थोड़ा पैसा कम थोड़ा ज़्यादा हम देखे भैया हम अपने प्रोग्राम तो कराने खास है ये।
हम्म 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 हम्म।
तो हम बहुत खुश हुए, यकीन मान लीजिए आए दो तीन दिन के लिए और हम इतनी दिन यहाँ रह गए।
तो तीन महीने रह लिया आप यहाँ।
हाँ
बहरहाल मुंबई से ही वर्षा देवधर आपसे बात करना चाहती हैं।
जी,
वर्षा जी, क्या पूछना चाहती हैं आप खान साहब से?
हाँ नमस्ते।
नमस्ते नमस्ते।
आ, आपका हमारे यहाँ आ, कोई भी शादी ब्याह या जनोई या बर्थ एंगेजमेंट कोई भी समारोह हो, आपकी shehnai के बिना पूरा होता ही नहीं है।
हम्म, सही बात है।
कोई भी कोई भी प्रोग्राम हो, आपकी shehnai अच्छा शुभ कार्य हो तो आपकी shehnai के बिना वो अधूरा रह जाता है।
हाँ हाँ हाँ। हम्म हम्म।
हमें बहुत खुशी होती है जब आपकी shehnai बजती है और सब वातावरण मंगलमय हो जाता है।
ये आपको आपको शुक्रिया अदा करना चाहती हैं कि
धन्यवाद आपको।
आदाब आदाब।
आपकी shehnai के से साथ हमारे सारे कार्यक्रम शुरू होते हैं, जो भी अच्छे कार्यक्रम
Thank.
जी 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 जी
होते हैं, और वातावरण एकदम मधुर हो जाता है, मंगलमय हो जाता है।
जी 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 जी।
तो आपका बहुत बहुत शुक्रगुजार हैं ये।
नहीं, शुक्रगुजार हो या ना हो, shehnai है, है इसलिए जब पूजा हो, शादी हो, खुशी का काम हो तो shehnai बजेगी, माफ कीजिएगा।
हम्म।
<laughs> जी, इसकी आवाज में कुछ मालिक ने असर दे दिया, और किसी साज में ऐसा नहीं है, है लेकिन कोई भी साज बजेगा तो ये नहीं मालूम है कि कोई शादी हो रही है, बल्कि ये है कि shehnai अगर बज गई है
shehnai तो उसके बगैर खुशी का काम पूरा नहीं होता। हम्म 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 हम्म। ये तो मुहावरा ही बन चुका है ना, शहनाइयाँ बजेंगी दरवाजे पर का मतलब ये कि शादी होनी है या हो रही है।
बस बस, तो ये ये भी हम कह रहे हैं किसी देवता की या कोई पीर शहीद की दुआई है कि बेटा तुम shehnai बजाओ, देखो क्या होता है।
नहीं तो ये तो एक आप ज़िंदगी में मंगलाचरण करते हैं एक तरह से, मतलब दुनिया भर की ज़िंदगी में मंगलाचरण करते हैं, उनकी मंगल कामना करते हैं आप।
<laughs> जी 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 जी,
तो संगीत अपने आप में एक साधना है, तपस्या है, आप इसे तपस्या कहा करते हैं, और उससे मंगलाचरण की बात जो मैं कह रहा था, तो आप क्या मानते हैं कि संगीत के माध्यम से आपने क्या हासिल किया?
बेशक बेशक। संगीत के माध्यम से हमने क्या हासिल किया, ये चीज़ ऐसी नहीं कि ज़बानी कह जाएं।
हम्म
फैसला होता है दिल के अंदर। कोशिश करो सच बोलें, गलत ना बोलें।
हम्म हम्म हम्म
इसके लिए हमने अपने तरफ से ये निकाला है, है तो बड़ी पुरानी चीज़, लोगों ने कहा होगा, हमने ये निकाला है कि कोई काम करना है करो, हमारे तरफ से छूट है, खराब से खराब हो कुछ भी हम नहीं जानते, जो दिल चाहे करो, ख़त्म हो गई बात।
हम्म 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 हम्म
लेकिन उसके पहले ये कहा है कि दो या तीन मिनट थोड़ी देर सोचो, अच्छा है या बुरा, खूब सोच लो, गौर कर लो, अब करो।
हम्म हम्म हम्म।
इसका मतलब है आप जान के कर रहे हैं जो कुछ कर रहे हैं।
जो कुछ कर रहे हो जान के करना है तो फिर आप अच्छा ही करेंगे, बुरा तो नहीं करना चाहेगा, आपका मन तो नहीं कहेगा।
<laughs> ये बड़ी उम्दा चीज़ है ये, अगर इस पर गौर कर लिया जाए तो वही चीज़ संगीत में आ जाती है।
हम्म हम्म हम्म
वही चीज संगीत में आ जाती है, उसके बराबर में है बिल्कुल।
हम्म। हम्म, हम्म।
जिसका सोच के चलेगा तो जो राग मुश्किल है सोच के चला, छोड़ दिया उसने, फिर सोच रहा, फिर सोच, छोड़ दिया, फिर चला, बन जाएगा।
हम्म, हम्म, हम्म। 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 क्या बात है, बहुत अच्छे खान साहब।
<laughs>
अब शालमली जोशी टेलीफोन पर हैं मुंबई से। शालमली जी पूछिए, क्या सवाल है आपका?
हेलो खान साहब,
जी
हाँ।
मेरा सादर प्रणाम। और आपको ये जो सम्मान मिला, ये किताब मिला, तो हमें भारतवासियों को इस पर बहुत गर्व है, नाज है। और मैं ये प्रश्न पूछना चाहती हूँ कि म्यूज़िक एक ऐसी लैंग्वेज है कि जिसमें सभी देश में के व्यक्ति को हम एक सुर में जुड़ा सकते हैं।
जी।
तो ये म्यूज़िक की अभी जो हालत है प्रॉपरली प्रोबेबली इन इंडिया, क्योंकि वेस्टर्नाइजेशन बहुत हो गया इसमें, तो यह प्योरिटी की वजह से आप युवा पीढ़ी को जो इसको आगे बढ़ा सकती है म्यूज़िक फील्ड को, संगीत को, तो आप क्या संदेश देना चाहते हैं?
हम्म, हम्म। हम्म। हम्म, हम्म, हम्म। ये पूछ कह रही हैं साहब के संगीत की ज़बान जो है लोगों को जोड़ती है, लेकिन आज काफ़ी बदलाव भी आ रहा है संगीत में, तो युवा पीढ़ी को, नौजवान पीढ़ी को आप क्या संदेश देना चाहते हैं?
कुछ नहीं, संगीत तो एक चीज़ है, संगीत कुछ भी हो। अब रहा ये कि अपने अपने एरिए की चीज़ है, जैसे हमारे हिंदुस्तान में कोई बंगला तरीके से गाता है, राग वही है, कोई पंजाबी तरीके से गा रहा है, यूपी में हमारे तरीके से उधर से गा बजा रहे हैं, अलग अलग है, चीज़ तो वही है।
हम्म, हम्म।
हम उनको सिर्फ ये करना चाहते हैं कि तुम सुरीले बन जाओ और ऐसा स्थान ख्याल करो, किसी चीज़ को लेके चलो, वो सुर में हो तो राग को छोड़कर वही सुनेंगे वो कि हमें ये बताओ।
हम्म। क्या बात है, ये जो सुरीले बनने वाली बात है खान साहब, ये तो सारी ज़िंदगी का एक निचोड़ है।
<laughs> जी, और आएगा नहीं जब तक प्रैक्टिस नहीं कर, रियाज नहीं करेंगे, ये तो आना ही है।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
और फिर ये सोच के बचाओ कि हमें ये शाह साहब की मज़ार है, हमें यहीं से मिलेगा, आ, ये मंदिर है, अच्छा हमें यहीं से मिलेगा, ये सोच जाओ, नहीं ये गंगा जी के पास है, यहीं से मिलेगा। और महाराज जी ये सब और भी चीज़ हैं इसमें बहुत से बाद में बताएंगे।
लेकिन ये आस्था मन में होनी चाहिए
बिल्कुल होना चाहिए, पक्की बात होनी चाहिए।
और नई पीढ़ी को ये आस्था अपने भीतर जगानी है।
देखिए आप अभी हम कहते हुए गुजर गए कि हम फातमान जाते हैं, इस वक्त भी जाते हैं, लंगड़े हो गए, हमसे चला नहीं जा रहा, लेकिन रक्षा करके जाते हैं और जाके नौहा बजाते हैं।
हम्म, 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 हम्म। क्या बात है।
हाँ
अब शीला अत्रे आपसे कुछ पूछना चाहती हैं मुंबई से।
जी जी
शीला जी पूछिए, क्या सवाल है आपका?
हेलो हाँ हाँ, बहुत सारे अभिनंदन आपको।
हाँ बोलिए,
हेलो हाँ
आपका अभिनंदन कर रही हैं।
हाँ आदाब, नमस्कार नमस्कार।
हाँ हेलो। हाँ, आपको मैं ये पूछना चाहती हूँ कि आपने कुंजुटी shehnai के लिए दिया है, लेकिन कन्नड़ पिक्चर के लिए भी दिया है ना आपने?
कन्नड़ पे किसी कन्नड़ फिल्म में भी आपने संगीत दिया था,
सनादी अप्पन्ना।
हाँ कोई है
क्या नाम बताया आपने शीला जी?
सनादी अप्पन्ना।
सनाई दिया पन्ना,
हाँ हाँ
हाँ ना, हाँ
राइट राइट, वो वो मद्रास मद्रास।
हाँ हाँ मद्रास, हाँ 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 हाँ
हाँ मद्रास,
<laughs>
हाँ।
हाँ दिया था ना। हाँ हेलो, हेलो
वाह
जी।
हाँ,
आपको देख के मुझे बहुत खुशी हो गई। हाँ हाँ, पिताजी की याद आ गई शायद।
हम्म। ओ, शीला जी बहुत खुश हैं आपको देख करके और उनको अपने पिताजी की याद आ
नमस्कार नमस्कार।
आदाब आदाब।
रही है। <laughs> शीला जी बहुत बहुत धन्यवाद।
हेलो।
धन्यवाद
हाँ हाँ
क्या पूछना भी है कुछ आपने?
हाँ हेलो,
बोलिए। हाँ बोलिए बोलिए।
आप हमें थोड़ा सा कुछ गीत सुना के दिखाएंगे क्या?
ओ <laughs>
जी।
हाँ
आप कुछ सुनाएंगे उनको?
हाँ, अरे सुनाने का क्या, हम तो सुनाते ही हैं, सुनाएंगे, लेकिन इस वक्त चूंकि बातचीत का चल रहा है प्रोग्राम,
हाँ
जी,
नहीं नहीं, दो दो लाइन।
इसमें इतना।
हेलो, सिर्फ दो लाइन।
हाँ,
दो लाइन सुनना चाहती हैं। वैसे आप काफी कुछ सुना चुके हैं।
ला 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 ला
क्या बात है, क्या बात है। बहुत बहुत आभारी हूँ मैं आपका। और शीला जी आपका भी कि आपके कारण हमको ये सुनने को मिल गया। एक आखिरी सवाल खान साहब और है बाहर से, उसके बाद मैं थोड़ी सी बात करना चाहूँगा।
जी
अरुण जोशी मुंबई से ही सवाल करना चाहते हैं आपसे। अरुण जी बोलिए, क्या सवाल है आपका?
नमस्कार खान साहब।
नमस्कार नमस्कार
नमस्कार खान साहब, आपको padmashree मिला है इसके लिए पहले आपको मेरी तरफ से और मेरी पूरी फैमिली की तरफ से धन्यवाद।
नमस्कार बाबा जी,
हाँ शुक्रिया अरुण जी।
नमस्कार नमस्कार।
हेलो, और मुझे एक बात का बहुत गौरव है कि खान साहब ने हमारे तमाम भारतीय जनों का जो दिल है वो दिल इकट्ठा कर दिया है।
हाँ बोलिए। हम्म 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 हम्म
जहां हम किस कौम की भी बात नहीं सुन सकते यहाँ कि खान साहब हमारे दिल में ऐसे हो गए कि सब भारतवासियों को हमारे को गर्व है।
हम्म हम्म
मेरी तरफ से उनको बहुत बहुत शुभकामनाएं हैं।
हम्म
और मैं मैं ज्यादा तो कुछ दे नहीं सकता हूँ, लेकिन प्यार से इतना कह सकता है कि आप जियो हजार साल और उस साल के दिन हो पचास हजार।
हम्म। वो कह रहे हैं आप जियो हजारों साल, साल के दिनों पचास हजार।
<laughs> आपका शुक्रिया, नवाजिश, मेहरबानी आपकी
हम सबके दिल की, हम सबके दिल की बात कही अरुण जी ने। आपको याद होगा कि इस कार्यक्रम की शुरुआत भी एक अरुण ने बनारस से की थी और दूसरे अरुण से हम आखिरी सवाल हमने उनसे पूछा।
जी। जी।
खान साहब मैं बहुत बहुत शुक्रगुजार हूँ आपका कि आप हमारे बीच आए, स्टूडियो में आए और आपने हमारी जानकारी तो बढ़ाई, हमारे दर्शकों के सवालों के जवाब दिए। एक बात अंत में मैं आपसे पूछना चाहता हूँ, जो कुछ आप अपनी ज़िंदगी में हासिल करना चाहते थे उसमें बहुत कुछ हासिल हो गया होगा, कुछ ऐसा है जो अभी आप और हासिल करना चाहते हैं?
जी जी हाँ, हासिल करना चाहते हैं। मालिक हमको इतनी ताकत दे दे कि हम shehnai और सुरीली बजाने लगें।
ओफो खान साहब, हम बहुत बहुत शुक्रिया।
<laughs>
इतनी सुरीली shehnai बजाने वाला आदमी अभी भी ये चाहता है कुछ और सुरीली बजाए, ऐसे साधक को हम सिर्फ प्रणाम कर सकते हैं। खान साहब जैसा कि मैंने शुरू में कहा था, shehnai के जादूगर हैं, लेकिन उससे बड़े वो साधक हैं और उससे बड़े वो इंसान हैं। हम सब उनका अभिनंदन करते हैं। हमने अभी पिछले 26 जनवरी को उन्हें bharatratna की उपाधि से नवाजा। ये bharatratna हमारा अपना प्यार उनके प्रति है। उन्हें कुछ दिया नहीं हमने, उन्होंने ही हमको आज तक दिया है। खान साहब, हमने सिर्फ आपको भारत कह करके अपने आप का कद थोड़ा बढ़ाया है।
नमस्कार, नमस्कार भाई साहब, और जितने सुनने वाले हैं सबको नमस्कार कर रहा हूँ।
बहुत बहुत धन्यवाद खान साहब आपका, शुक्रिया।
<laughs>